हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का वेलकम है। दोस्तों, भारत की DGCA की तरफ से यानी जो सिविल एविएशन अथॉरिटी है उसकी तरफ से अभी एक CIRCULAR जारी हुआ है, एक नोटिस जारी हुआ है जिसमें बताया गया है कि भारत से अंतर्राष्ट्रीय फ्लाइटों की आवाजाही पर यानी जो अंतर्राष्ट्रीय कमर्शियल फ्लाइटें हैं उसकी आवाजाही पर रोक लगा दी गई है 30 सितंबर तक। तो इस न्यूज के बाद लोग अचानक से परेशान हो गए हैं कि जब भारत सरकार ने 30 सितंबर तक अंतर्राष्ट्रीय कमर्शियल फ्लाइट की आवाजाही पर रोक लगा दी है तो वो किस तरीके से ट्रेवल कर पाएंगे सऊदी अरब के लिए, इसके अलावा दुबई के लिए, कतर के लिए, ओमान के लिए, श्रीलंका के लिए या और किसी देश के लिए जिस देश में वो जाना चाहते हैं। क्योंकि इस न्यूज के बाद लोग अचानक से परेशान हो गए हैं कि अब उनका क्या होगा, उन्होंने टिकट करा रखे हैं, वो आने वाले दिनों में टिकट कराएंगे। तो भाई मेरे, इस न्यूज के बाद आपको परेशान होने की कतई जरूरत नहीं है, आप थोड़ा सा भी परेशान ना हो क्योंकि इस न्यूज में नया कुछ भी नहीं है। ये जून 2020 से ही ये CIRCULAR लगातार जारी होता आ रहा है जिसमें हर महीने ये पाबंदी आगे बढ़ा दी जाती है। इस पाबंदी का मतलब ये है कि जो लॉकडाउन से पहले जिस तरीके से नॉर्मल फ्लाइटें ऑपरेट हो रही थी दुनिया के हर देश के साथ में, उस तरीके से फ्लाइटें ऑपरेट अभी नहीं होंगी 30 सितंबर तक। अभी जो भी भारत सरकार फ्लाइटें ऑपरेट कर रही है जिन भी देशों के साथ में, वो एयर बबल एग्रीमेंट के तहत फ्लाइटें ऑपरेट हो रही है। इसके अलावा वंदे भारत मिशन के तहत फ्लाइटें ऑपरेट हो रही है। साथ में जिन फ्लाइट को DGCA की तरफ से स्पेशल परमिशन दी हुई है वो फ्लाइटें ऑपरेट हो रही है और कार्गो फ्लाइटें ऑपरेट हो रही है। तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है कि 30 सितंबर तक पाबंदी लग गई है तो आप ट्रेवल नहीं कर पाएंगे। आप बिल्कुल ट्रेवल करेंगे क्योंकि कई सारे देशों के साथ में भारत के एयर बबल एग्रीमेंट के तहत फ्लाइटें चल रही हैं, दुबई के साथ में, ओमान के साथ में फ्लाइटें चलने वाली हैं। इसके अलावा दोस्तों सऊदी डायरेक्ट फ्लाइट शुरू होने वाली है। तो इस पर इस, इस फैसले के बाद कोई असर नहीं पड़ेगा, आप ट्रेवल करेंगे, आराम से यात्रा करेंगे। तो ये जो न्यूज आई है आप परेशान बिल्कुल ना हो। एयर बबल एग्रीमेंट के तहत फ्लाइटें चलती रहेंगी, स्पेशल अप्रूवल के तहत फ्लाइटें चलती रहेंगी, वंदे भारत मिशन के तहत फ्लाइटें चलती रहेंगी और जो स्पेशल DGCA की तरफ से परमिशन है उसके तहत भी फ्लाइटें चलती रहेंगी। तो आप परेशान ना हो, आप आराम से ट्रेवल करेंगे। सितंबर महीने में और पाबंदियां हटती ही जाएंगी। इसके अलावा एयर बबल एग्रीमेंट के तहत फ्लाइटें भी बढ़ती जाएंगी। तो ये जो DGCA की तरफ से CIRCULAR आया है इसको लेकर आप बिल्कुल मुतमईन रहें, इत्मीनान से रहें, सुकून से रहें, आप घबराएं कतई ना। तो ये एक अपडेट थी जो मैंने आपको समझा दी है। बहरहाल आगे कोई और अपडेट होगी फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर, खासतौर पर India, Saudi, Kuwait, Qatar, Oman, Bahrain, Dubai, तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए और थोड़ा बहुत हमारे चैनल का भी ख्याल रखिए। Good bye.